खगड़िया का एक मजदूर जिसकी मासिक आमदनी है महीने के सात आठ हजार रुपए, उसको जीएसटी का एक बिल आया है और यह आरोप लगाया गया है कि खगड़िया के गिरीश यादव साढ़े सैंतीस लाख का टैक्स चोरी कर चुका है। अब आप समझिएगा इस खबर के माध्यम से कि कैसे आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड का फर्जी इस्तेमाल करके आपको सलाखों के पीछे भेजा जा सकता है और इसीलिए कहा जाता है कि आपको अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड बचा कर रखना है। बात समझिए, राजस्थान का एक जगह है पाली। पाली में एक कंपनी बनाई जाती है खगड़िया के गिरीश यादव के नाम से और उसके बाद वो कंपनी करती है भारत सरकार से टैक्स की चोरी। टैक्स की चोरी होती है साढ़े सैंतीस लाख रुपए की और उसके बाद आता है गिरीश यादव भाई साहब को नोटिस। गिरीश यादव भाई साहब को नोटिस आता है पोस्ट ऑफिस के माध्यम से और उसके बाद उनका दिमाग सन्न रह जाता है। उनको ये पता नहीं चल पाता है कि आखिर ये सब कैसे हुआ और उसके बाद अब बखेड़ा मचा हुआ है। बहरहाल इस वीडियो में आपको यही जानकारी देंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम prashant rai है, आप Janta Junction देख रहे हैं। समझिए इस बात को कि आपको अपने पैन कार्ड और आधार कार्ड को कितना बचा कर रखने की जरूरत है। एक मजदूर जिसकी मासिक आमदनी सात हजार से लेकर आठ हजार रुपए है, उसके पास रहने को अपना घर नहीं है। वो कहता है कि हम अपने परिवार का गुजारा तो बड़ी मुश्किल से कर पा रहे हैं, हम पिछले बारह साल से बिहार से कभी बाहर नहीं गए, लेकिन बताइए कि राजस्थान के पाली में मेरे पैन कार्ड का फर्जी इस्तेमाल करके एक कंपनी का गठन होता है और उसके बाद उस कंपनी के द्वारा साढ़े सैंतीस लाख रुपए का टैक्स घोटाला होता है और हमको आता है नोटिस कि आपको साढ़े सैंतीस लाख रुपए भरने पड़ेंगे और अगर आप नहीं भरेंगे तो आप सलाखों के पीछे जाएंगे। खगड़िया के गिरीश यादव ये अपना दिक्कत और दुख लेकर जाते हैं डीएम साहब के पास। वो डीएम साहब को सब कुछ सच सच बता देते हैं और उसके बाद डीएम साहब कहते हैं कि आपको राजस्थान के पाली में जाकर सेल टैक्स डिपार्टमेंट को यह बात बतानी होगी कि आपके पैन कार्ड का फर्जी इस्तेमाल हुआ है और आप कोई कंपनी राजस्थान के पाली में चलाते ही नहीं है। दरअसल बात यह होती है कि जब आप अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड किसी गलत आदमी के हाथों में दे देते हैं तो यही होना होता है। इसीलिए क्योंकि आपके पैन कार्ड और आधार कार्ड का इस्तेमाल करके कुछ भी किया जा सकता है। आधार कार्ड का नंबर डालकर यह तक चेक हो जाता है कि आप कहां के रहने वाले हैं और भी बहुत कुछ। कई लोगों का दावा तो यह भी है कि आधार कार्ड के इस्तेमाल से कई लोग बैंक डिटेल्स के साथ साथ आपके परिवार वालों की सूची तक भी पहुंच जाते हैं। लेकिन बात जरूरी यह है कि आपको अपने पैन कार्ड और आधार कार्ड को एकदम बचा कर रखना पड़ेगा।
खगड़िया के गिरीश यादव मजदूरी करते हैं, मजदूरी करते हैं तो उनके पास घर नहीं है, उनको अपना परिवार का रोज मतलब खाना पीना पढ़ाई लिखाई चलाने के लिए कड़ी मशक्कत करना पड़ता है। लेकिन सोचिए कि जब उनके पास पोस्ट से पोस्ट ऑफिस से जब आया हुआ लेटर साढ़े सैंतीस लाख रुपए जीएसटी के भरने का, तब उन पर क्या गुजरी होगी। उनको ये समझ नहीं आ रहा है कि अब आगे उनको क्या करना है। वो गए कलेक्टर साहब के पास तो कलेक्टर साहब ने हाथ खड़े करते हुए ये कह दिया कि जवाब तो आपको देना पड़ेगा, हो सकता है कि आप बेकसूर हो, लेकिन आपको इस बात का सबूत पेश करना होगा कि आपकी कोई कंपनी राजस्थान के पाली में नहीं है। राजस्थान के पाली में एक कंपनी बनती है और फर्जी पैन कार्ड के इस्तेमाल से एक कंपनी बनाई जाती है जो साढ़े सैंतीस लाख रुपए का जीएसटी का घोटाला करती है और उसके बाद उसमें फंस जाते हैं खगड़िया के गिरीश यादव। गिरीश 12 साल से बिहार से नहीं निकले हैं, उनका पैन कार्ड का गलत इस्तेमाल हो गया है और अब वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं कि अब आगे उनको क्या करना है। इस खबर से यही सीख मिलती है कि आपको अपने पैन कार्ड, आधार कार्ड और जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको बचा कर रखना है, किसी भी अनजान व्यक्ति को नहीं देना है। जब फोटोकॉपी कराते हैं तो बढ़िया से कराइए। कई ऐसे मामले भी आते हैं कि फर्जी पैन कार्ड और आधार कार्ड के इस्तेमाल से लोग सिम कार्ड उठाते हैं और उस सिम कार्ड से गलत काम किया जाता है और अंततः असली मालिक फंस जाता है, लेकिन जो नकली तौर पर आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड यूज करता है उसको कुछ नहीं होता है। सतर्क रहिए, सावधान रहिए। और गिरीश यादव को कलेक्टर साहब ने कहा है कि आप जाकर वहां पर अपना सबूत पेश करिए कि आप कभी राजस्थान नहीं गए हैं या आपकी कंपनी नहीं है, तब आपको छोड़ा जाएगा। बाकी जो होगा आपको अपडेट करेंगे। आप Janta Junction देख रहे थे, मेरा नाम prashant rai है। बहुत बहुत धन्यवाद।